जब भी हमें किसी का हाल चाल पूछना होता है तो नॉर्मली हम किस सेंटेंस का यूज करते हैं? How are you का। किस सेंटेंस का यूज करते हैं? How are you का। यानी कि हमारे पास कोई दूसरा सेंटेंस नहीं होता है। आज हम जानेंगे इस लेक्चर या इस वीडियो के थ्रू कि ऐसे कौन से सेंटेंसेस हैं जो how are you को रिप्लेस कर दें और हम किसी का हाल चाल जानने के लिए और कितने तरह के, कितने अलग अलग तरह के सेंटेंसेस का यूज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला सेंटेंस क्या है? What's up with the flow. पहला सेंटेंस क्या है? What's up with the flow. एक और कुछ और बातों का ध्यान रखना है कि कुछ सेंटेंसेस आप इनफॉर्मली यूज कर सकते हो और कुछ सेंटेंसेस को फॉर्मली यूज कर सकते हो। नॉर्मली अभी यहाँ पे जो पांच सेंटेंसेस लिखे हुए हैं ये सभी क्या हैं, इन सभी को आप कैसे यूज कर सकते हो? इनफॉर्मली। यानी कि जब आप अपने दोस्तों से मिल रहे हो, रिलेटिव से मिल रहे हो, तो वहां पे इन सेंटेंसेस का यूज कर सकते हैं उनका हाल चाल जानने के लिए। दूसरा है what are you up to. तीसरा है how have you been. How have you been तब आता है जब आप किसी से लंबे समय के बाद मिल रहे हो, तो आप जानना चाहते हो कि कैसा उनका समय बीता, किस तरह से रहा, वहां पे क्या आएगा? How have you been. चौथा आएगा या फोर्थ वन है what are you heading. What are you heading यानी कि किसी का कोई क्या प्लान कर रहा है, क्या करने का सोच रहा है। Fifth one is how are you feeling. हो सकता है कोई अनवेल रहा हो लास्ट कुछ टाइम में, पिछले कुछ समय में, तो वहां पे अब आप जानना चाहते हो कि अब उनको कैसा फील हो रहा है, तो क्या आएगा? How are you feeling. तो ये पांचों सेंटेंसेस इनफॉर्मल सेटिंग में यूज हो सकते हैं, चाहे वो आपके रिलेटिव्स हो, चाहे क्लोज फ्रेंड्स हो, चाहे फ्रेंड्स हो, उनके साथ इन सेंटेंसेस का यूज कर सकते हैं। अब कुछ और ऐसे सेंटेंसेस भी देखते हैं जहां पे हम how are you को और नए तरीके से रिप्लेस कर सकते हैं, तो उन सेंटेंसेस को भी देख लेते हैं। तो अभी तक हम पांच सेंटेंसेस देख चुके हैं, उसके अलावा हमारे पास तीन और हैं जहां पे आप how are you को रिप्लेस कर सकते हैं। इनमें सिक्स्थ वन है, सिक्स्थ वन कौन सा सेंटेंस है? How do you do. How do you do एक काफी पोलाइट सा भी लगता है और इसको यूज कर सकते हैं कहाँ पे? फॉर्मल सेटिंग्स में। कहाँ पे यूज कर सकते हैं? फॉर्मल सेटिंग्स में, यानी कि चाहे बिजनेस मीटिंग की बात हो, चाहे आप फॉर्मली किसी फॉर्मल इंस्टीट्यूशन में, कॉलेज में या फिर स्कूल में अपने टीचर्स से पूछना चाह रहे हो, तो क्या होगा, क्या होगा sentence? How do you do. Next है how are things coming along, यानी कि जहां पे आपने किसी को हो सकता है कोई प्रोजेक्ट दिया हो या फिर आपको कोई प्रोजेक्ट मिला हो, तो वहां पे वो पूछना चाह रहे हैं कि किस तरह से उस प्रोजेक्ट पे कितना काम हुआ है या कितना हो पाया है, उस बारे में पूछना चाह रहे हैं, तो how are things coming along. Next है या फिर लास्ट वन है how is life sailing. ये दोनों कहाँ पे यूज हो सकते हैं? ये दोनों हो सकते हैं फॉर्मल में। How do you do and how are things coming along. How is life sailing, ये अगेन कहाँ पे यूज होगा? इनफॉर्मल में, यानी कि जिंदगी में कैसा चल रहा है, जीवन कैसा चल रहा है, तो ये क्या होगा? How is life sailing. तो आज हमने देखा कि how are you को किस तरह से रिप्लेस किया जा सकता है अलग अलग सेंटेंसेस से।
इनको जाना। आपका कौन सा फेवरेट है, आपको सबसे अच्छा कौन सा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और इसके साथ ही हम अगले लेक्चर में या फिर अगले वीडियो में सीखेंगे कि किस तरह से how are you का जो जवाब होता है वो हमेशा एक ना होकर आप अलग-अलग तरह से जवाब दे सकते हैं और वो जवाब कौन-कौन से हैं उनमें से भी आप जान सकते हैं कि how are you का क्या-क्या जवाब दे सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में अगले लेक्चर के साथ, तब तक पढ़ते रहिए। Thank you.